येस विशाल विरोज सभा का आदरनी अद्यक्ष कमरेट मंचमा अब पास्तेत नेपाली जनता को प्यारो पाटी नेपाल कमशपाटी नेकपा का आदरनी अद्यक्ष कुन पुस्पक मल्दहौल प्रचेंड मंचमा आशेन पार्टी का बरिष्टनेता प्रवक्ता इस्थाई कमिटी केंदरी कमिटी का सबै सदसे कॉंड़ेडारो रसिंगई देश बाटने यो काठ मांडू उपत्यका मा केपी वली को संबैधानिक कू का बिरुद्धमा आवाज गुंजाय मान गरदै यहां भेला हूनु वैका शम्पूण आदर्णी जन्समुदाय हरो तमा हर लई मोँ पार्टी को तठापड़ तमा हर लएक्रांतिकारी लाल सलाम का युवादनंगर चांच कमरेड हरो आदर्णी जन्समुदाय हरो पत्रकार शाथी हरो तमाहरले धेराई कुराहरू शुनीशक नुबायगोच्या मेची देखी महाकाली सम्मका सातरी प्रदेश का नेता हरुबाटा केपी वली को यो असंबैदानिक कदम का बिर्दमा विविन्न कुराहरू अगाडी सारदै कि तबाराई धेरे कुराहरू प्रश्ट राखी सकनुबायगोच्या समय पनी थो रही छा तिशुनाले मो तबार का सामो मा धेरे इलामों कि व्याक्यागर नगई रहकोच्याईन मला लाग दचा हमेले देश का सबई जसो जिल्लाहर मा कारे करता भेला गरे का चाहूं प्रतेक प्रदेश जसो मा हमेले विशाल विरोद सभारू आजना गरे का चाहूं मो अहले पनी समझी रहकोच्यों बिराटनागर को तयो विशाल विरोद सभा हमेले सभागी ताज जनाय को तयो भुटुवल को विरोद सभा रजय विशाल संख्यामा जन उपस्तिति भायको धनगड़ी को विश्ति विरोद सभा शुर्खेत को विरोद सभा शिर्हा को इकारक्रम हरु लगाए ती सभाई ठाव मा जनता को अपार उपस्तिति केपी वली ले देखन सकेका चैनन यत्रो जनसंख्या शिंगो नेपाली जनता को भावना लाई बोके रायका लाख इस जन्समुदायको भावना लाई केपी वली ले भुजनशकी रायका चैनन केपी वली जी तो पहले मदन भंडारी को नाम जोपने गर्नों चा अब त्यों नाम पनी बिर्शी शक्न बायको चा अब पस्पति नात को मंत्र जपन सुरू गर्न बायको चा तर पस्पति नात ले करलाई माया गर्चन था चा जो मानेश असल चा जो मानेश रामरो प्रवित्ति को मान चे चा जले धर्मा गर्द चा पाप गर्ने लाई पस्पति ले पनी माफी गर्देनान चेतना भया के पी वरी लाई स्पति शितना भया शंविधान मीचिने मीचहा लाई लोकतंत्र को हत्या गर्ने हत्यार अलाई जन अधिकार कुलची नेह रुलाई प्रधानमंत्री वली तिमी ले कती जना लाई अप्राधी राई जेल मा कोचे का छाओं तिम्रो संबेदन हींता लाई देखदा खेरी एत्रुग जिल्ला जिल्ला मा घटी रहको इस तो बलासकार का घटना परती तिम्रो असंबेदन शीलता लाई देखदा खेरी हमी लाई लाज लागी रहको छा तिमी जस्ता मान्छे नेपाली आमाले जन्माईन रत्यो पाटी ले तिमी लाई पढ़ान मत्री को पदमा पुरी आयो, आज तेई पाटी तिमी शिद्धाउन लागे का चाओं, तेई लोगतंत्र तिमी ले शमार्थ पार न लागे का चाओं, तिमी लाई धिक्कार चाओं, आम्रे पाली जन्ता ले भनी रहका चान, केपी वली लाई धिकार चा, पस्वपती नासले पन तेई भनलान, केपी वली लाई धिकार चा उनको थियो पाप बतीब बालरा तेती कैई कोशनी लेपनी दोई पखाली गाना सकता ही ना मुँ आजा मदर्मंदारी ले भने को कुरालाई समझी रायको छू वहां लेग के भन नुबायको थियो था चे वड़ा भाशन मा अरु अरलाई वहां ले चर्चागर नुबायको थियो धरारा वड़ा हेर्दाखे रे देखी ने ती अरुको के चर्चागर ने आ वली लेग आयजनागरे को सभा, आमिले आयजनागरे को सभा लाई, हेर्दा के धरार अवड़ हेर्णुपर ने हुंचा, क्येपी वलीशना केई हजार मान्चे बायेक, यत्रो स्थरकारी साधन खर्च गर्दा पनी, शारा भरष्टा चार का रकम हरो, खर्च गर्दा खरी पनी, और मान भाड़ा मा ल्याउदा पनी, बीच राहर को सभा यति सानो भैचा, शिंगयी वलीशमू निरास भैको छे, शिंगयी वलीशमू अईले हाथ प्रभ भैको छे, रचेशुनाले उत्तर्क मा भईना, धमकी मा, उचलपल मा भईना, आदेश दीने कुरा मा, उबहुमत मा भईन अपनो अधनाग बादी प्रप्रती मा, उसरा ही विश्वास उन्था लेको छा, यदी जन्मत मा भिश्वास हुदो भने, क्यों अभ्यक्ति ले पार्टी को भईना भाउमत ले माननू पर्दते, केपी वली भाउमत को साशन मानन तयार छान, यदी केपी वली भाउमत को सा निर्वासन आयोग्ले अस्तिमात्रई लेखेल पठाय को चित्थी माँ आमी जान दचाओं नेपाल कॉम्मिनिस्पार्टी नेकपा को 441 जना सदसे लाई यदी त्यो निर्वासन आयोग्ले भने को आधार माजाने हो बने लगभणना गराउं मार्च पास्ट गराउं चार से चारीज जना मद्दे केपी वली को पक्समा कती जना विंचन से जना आमरो पक्समा कती हुई एका चान तीन से जना तीन से जना को भवमत हुँच्च की से जना को भवमत हुँच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च आजलाए निर्वासन आयोग मागार केपी वदे हमकाये रहा का सनस्ती घर हमकाये है UP consistent यह थो मजम कारे कि भने मौंत पईли अज्यक्षा हों क्यपी वाली कहाने को फिर द्यक्षाण यह मुद्ष falar को हो कि छो वली गुट को पहिलो अध्यक्षन, वली गुट को होला, बाल कोट को होला, तरह नेपाल कम्रिश पाटी ने कपा को पहिलो अध्यक्ष वही न, पहिलो अध्यक्ष वकी वही नमने कावड थापा हुने, पार्टी को बिधान बड़ थापा हुने, बिधान मा लेखे को छा, ल लेखे को चाहिए ना अनि योटा भनाई छा मानन मान मैं तेरा मेहमान तेटी कई मोत पहिलो अध्यक्षू कशले देवस न देवस ताज पहिले राजा भरहिली रहा काच तेशो नाले उनका ती तर्कमा कुने दम चाहिए न निर्वासन आयोग ले प्रश्ट उनुपर ने ज पत्याओनु जरूरी छाईना दस्तावेज हेरे हुँझा शर्कुलर हेरे हुझा निर्णै हेरे हुझा बिधान हेरे हुझा रत्यस्मा पनी संकाच बने 441 दिना ला भोलायरा एक-एक बेक्तिक उट्टाव को गंदापने हुझा अहले मों सुनी रागो छो कि निर्वाशन आयोग ले बहस मां प्रवेश करना पाउँ दैना आधी कारिक्ता को विवाद मां पस्न पाउँ दैना भरड़ा बनी रहका छन तरयो हेक्का रहोश अहले को निर्वाशन कानून बमोजिम कानून को 44 तफा बमोजिम प्रश्ट के लेखे को छबने यदि यवटेई पार्टी भित्र दल को नाम को बारे मां बिवाद आयो भने चिन्न को बारे मां बिवाद आयो भने अनि पार्टी को निर्वाशन चिन्न को बारे मां बिवाद आयो भने पार्टी को छाब को बारे मां बिवाद आयो भने बहुमत को निर् हामी स्विकार गर्ष महड़ा निर्वाशन आयो को कानून मा लेखी हेको छा त्यों कानून बमोजें निर्वाशन आयो गिले तेई अंसार ने प्रक्रिया गाडी बढ़ाई सकेको छा रखेपी वलीले आईले अगाडी बढ़ाई सकेको प्रक्रिया मा हस चेप गर्न थाले का अच्छान शंबेदानिक निकाल